सो हे गाइस, फिर से हम आ चुके हैं the unmatched powerhouse just twenty farm episode 22 के साथ। तो वीडियो के स्टार्टिंग पे हमें अजूरा ऑक्स को दिखाया जाता है, जो घोड़े को कह रहा होता है कि अजूरा ड्रैगन, क्या तुमने सुना, अब मेरा समय आ चुका है चमकने का। अजूरा ऑक्स की ये बातें सुन के वो घोड़ा कहता है कि हाँ मैंने सुना है, पर मास्टर को फीमेल ऑक्स चाहिए, मेल ऑक्स नहीं, और अनफॉर्चुनेटली तुम मास्टर का टास्क कभी नहीं कंप्लीट कर पाओगे। हा हा। घोड़े की ये बातें सुन के अजूरा ऑक्स कहता है कि अगर ये मास्टर का टास्क है, और तभी उसके हॉर्न से रोशनी निकलने लगता है, और फिर वो कहता है कि अगर ये मास्टर का टास्क है तो मैं फीमेल ऑक्स ही बन जाऊंगा। और फिर हमें दिखाया था कि अजूरा ऑक्स अपना ट्रांसफॉर्मेशन कर लिया होता है, मेल से फीमेल हो गया होता है, और वो कह रहा होता है कि मैं अब यूज़फुल हूँ, मैं मास्टर के लिए अब यूज़फुल हूँ। हमें चेन फैन को दिखाया जाता है जो अजूरा ऑक्स की चिल्लाने की आवाज़ सुन के कह रहा होता है कि ये कौन सी आवाज़ है। सीन शिफ्ट होता है, हमें घोड़े को दिखाया जाता है जो अजूरा ऑक्स की ये हालत देख के कह रहा होता है तू पागल हो गया क्या, ये इम्पॉसिबल है, एक मेल ऑक्स कैसे फीमेल ऑक्स पे ट्रांसफर हो सकता है। घोड़े की ये बातें सुन के अजूरा ऑक्स कहता है कि हम्म, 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 ये हमारे क्लैन का सबसे सीक्रेट मेथड है और इसको कहते हैं the great law of yin yang reversal. और फिर वो अजरा ऑक्स एक सेक्सी पोज बनाते हुए कहता है कि और यही मेथड मुझे एक सेक्सी फीमेल ऑक्स बनाता है। और तभी हमें दिखाया जाता है कि वहीं पे चेन फैन आ जाता है और वो चिल्लाते हुए कहता है कि यहाँ पे क्या हो गया है। चेन फैन अजूरा ऑक्स को जमीन पे पड़ा हुआ देख के घोड़े के माथे के ऊपर एक मुक्का मारते हुए कहता है कि तुम डैम स्किनी हॉर्स, तुम्हारा हिम्मत कैसे हुई ये फीमेल ऑक्स को बोली करने की। और इधर घोड़ा मनी मन में कह रहा होता है कि हे भगवान मैंने क्या किया मास्टर, मैंने कुछ भी नहीं किया, मत मारो मुझे। चेन फैन पीछे मुड़ता है और थर्ड प्रिंसेस के मदर को कहता है कि आंट स्वांग, आप कुछ लोगों को बुलाइए और गाय कलम बनाइए और आप इस ऑक्स को देखभाल करेंगे। ये सुन के थर्ड प्रिंसेस का मदर कहता है कि हाँ ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और इधर थर्ड प्रिंसेस का मदर मनी मन में सोच रहा होता है कि ये मेल ऑक्स फीमेल ऑक्स में कैसे ट्रांसफर हो गया। वैसे हम सब कुछ कर तो नहीं सकते, पर हमारे मिस्टर जायंट चैनल और उसके साथ साथ जो सभी व्यूज़र है वो सभी दुआ करे जो फीमेल ऑक्स है उसके पास से दूध ही निकले, कुछ और ना निकले। सॉरी गाइस, फिर से डबल मीनिंग बातें हो गया। फिर वो अजरा ऑक्स जाते हुए घोड़े को कहता है कि हाँ लिटिल ड्रैगन, तो क्या हाल है, वैसे तुम एक मिथिकल बीस्ट हो फिर भी तुम कुछ नहीं कर पा रहे हो, और अगर तुम मेल होके कुछ नहीं कर पा रहे हो तो तुम फीमेल पे ट्रांसफर हो जाओ। अजुरा ऑक्स की ये बात सुन के घोड़ा अपना माथा ठोकते हुए कहता है कि ब्रदर नहीं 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 बहन जी, मैं अंधा था, मैं आपके ग्रेटनेस को देख ही नहीं पाया, अब बहुत ही ज़्यादा कूल है। सीन शिफ्ट होता है, चेन फैन को दिखाया जाता है और उसके साथ साथ एल्डर या को दिखाया जाता है, जहाँ पे चेन फैन कह रहा होता है कि ये कलरफुल जेड सिलिकॉन बहुत ही अच्छा है, इससे अच्छा खासा कपड़ा बन जाए। फिर चेन फैन कहता है कि एल्डर या, सिल्क के कपड़े बनाने के लिए बहुत लोगों की ज़रूरत है, क्या आप जुगाड़ कर सकते हैं? उसके साथ साथ शराब की भट्टी भी बनाना है और हॉर्स ट्रैक भी बनाना है। ये सुन के एल्डर या कहता है कि हाँ कोई दिक्कत वाली बात नहीं है मिस्टर। और इधर एल्डर या मनी मन में सोच रहा होता है कि मास्टर ने एल्डर क्यून को जो सीक्रेट टास्क दिया था फीमेल पैदे ढूंढने के लिए, वो मैंने सही सोचा था। इधर हमें घोड़े को दिखाया जाता है जो थोड़ा शौक हो जाता है और वो कहता है कि अरे रुको, क्या मास्टर ने अभी कहा हॉर्स ट्रैक?
क्या इसका मतलब मास्टर हमारे ड्रैगन क्लैन को अपने कंट्रोल में लेना चाहता है? फिर वो घोड़ा मनी मन में कहता है कि आ आ आ आ फाइनली फाइनली मास्टर ने मुझे एक टास्क दिया है। सीन शिफ्ट होता है, मैं चेनफेन के घर से 100 किलोमीटर दूर वेविंग मेडन प्लेस को दिखाया था और वहीं पे एल्डर क्यून क्यूनियन और उसके साथ साथ ईकिंगू आया हुआ होता है। उन तीनों को यहाँ देख के वेविंग मेडन प्लेस का यंग मिस्ट्रेस वहाँ पे आ जाता है। फिर वो यंग मिस्ट्रेस कहता है कि आप सभी का यहाँ पे आना हमारे किस्मत की बात है, आप बता सकते हैं कि हम आपके क्या मदद कर सकते हैं। ये बातें सुन के ईकिंगू अपना इंट्रोड्यूस करते हुए कहते हैं कि मेरा नाम ईकिंगू है और यहाँ पे मैं एक बिजनेस के लिए आया हूँ और आपके लॉर्ड से मिलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है मेरे लिए। ईकिंगू की ये बातें सुन के वेविंग मेडन प्लेस का यंग मिस्ट्रेस कहता है कि अच्छा ऐसी बात है तो आप मुझे फॉलो कीजिए। और फिर वो मनी मन में सोच रहा होता है कि मैं इस औरत का कल्टीवेशन भी नहीं देख पा रहा हूँ, वो कितना ज़्यादा पावरफुल है। सीन शिफ्ट होता है, हमें दिखाया था कि वो सभी घर के अंदर आ गया होता है और वहीं पे हमें ईकिंगू को दिखाया जाता है जो बैठा रहता है और उसके पास में कोई लड़की होता है जो उसको चाय परोस रहा होता है। और तभी हमें दिखाया जाता है कि दो लड़कियाँ ईकिंगू को बाहर से देख रहा होता है और वहीं पे व्हाइट हेयर वाली लड़की कह रही होती है पूरी परी की तरह सुंदर, पूरा अनफेथेबल। व्हाइट हेयर वाली लड़की की ये बातें सुन के दूसरे वाले लड़की कहती है कि यहाँ तक कि मास्टर भी उसके कल्टीवेशन को देख नहीं पा रहा है, तो इस तरह के स्ट्रॉन्ग पर्सन हमारे प्लेस पे आने का क्या वजह हो सकता है। और तभी हमें दिखाया जाता है कि व्हाइट हेयर वाली लड़की ईकिंग के पास आके कहते हैं कि मुझे नहीं पता था कि मिसेस या यहाँ पे आएंगे और वैसे मैं जान सकता हूँ यहाँ पे आपका क्या बिजनेस है। और हमें फाइनली व्हाइट हेयर वाली लड़की की आइडेंटिटी दिखाई जाती है जो होता है वीविंग मेडन प्लेस का मास्टर मेजू। मेजू की ये बातें सुन के ईकिंगू कहता है कि हम सभी का यहाँ पे आने का वजह है हमारे हिडन एक्सपर्ट जो है वो पैदे ढूंढ रहे हैं और उसके लिए हम पैदे ढूंढने के लिए यहाँ पे आए हैं और हमारे हिडन एक्सपर्ट आर्ट से आया हुआ है। फिर ईकिंगू कहता है कि आपको पैदा बनना है, ये बातें सुन के आपको ज़रूर बुरा लगा होगा, पर आपके लिए एक ग्रेट अपॉर्चुनिटी है मास्टर के लिए पैदा बनना। ईकिंगू की ये बातें सुन के वेविंग मेडन प्लेस का यंग मिस्टर बहुत ही ज़्यादा गुस्सा हो जाता है और वो चिल्लाते हुए कहते हैं कि बकवास बातें, हमारा वेविंग मेडन प्लेस हज़ार सालों से भी पुराना है और हमारा खुद का दाव फ्रूट है और हमें किसी किस्मत की ज़रूरत नहीं है। मेजू कहता है कि यूनी इतना रूड मत हो। और इधर उस सभी का ये बातें सुन के ईकिंगू थोड़ा सीरियस हो जाता है और वो कहता है कि प्लेस मास्टर आप मुझे किस नज़र से देखते हैं। ईकिंगू की ये बातें सुन के मेजू थोड़ी कांपती आवाज़ में कहता है कि आ, मिस या आपका टैलेंट प्यारलेस है और आप इतना ज़्यादा ब्यूटीफुल है और आपका कल्टीवेशन भी मेरे से ज़्यादा है। और उसकी आधी बात काटते हुए ईकिंगू अपना पावर रिलीज करने लगता है, बहुत ही पावरफुल ऑरा रिलीज करने लगता है। ईकिंगू थोड़ा शांत होता है और फिर वो कहता है कि आपके नज़र में मैं एक आउटस्टैंडिंग हूँ, पर मास्टर के नज़र पे मैं कुछ भी नहीं हूँ। अगर मास्टर आपके नाम को भी याद रखता है तो आपके लिए ये बहुत ही किस्मत की बात है। और आप बताओ आपका आंसर क्या है। ईकिंगू की ये बातें सुन के बोतुन अपना घुटने टेक देता है और मेजू कहता है कि मैं मास्टर को सबमिट करता हूँ और हम मास्टर के लिए फेथफुली काम करेंगे। सीन शिफ्ट होता है जुजियन प्लेस को दिखाया है, वहीं पे वो दोनों अपने बॉस के सामने घुटने टेक के बैठा रहता है और उनमें से कोई कह रहा होता है कि आपका सबऑर्डिनेट टोटली यूजलेस है, हमें सज़ा दीजिए। ये बातें सुन के उन दोनों का लीडर कहता है कि आराम से, मैं तुम लोगों को ब्लेम नहीं कर रहा हूँ, यहाँ तक कि मैं भी उस स्वॉर्ड एनर्जी को फील किया हूँ और वो ऑरा बहुत ही ज़्यादा पावरफुल था, दस में से आठ इलाइट सोल्जर। ये बातें सुनकर उसका सबऑर्डिनेट कहता है कि क्या इलाइट सोल्जर, अब हम क्या करेंगे? उसकी ये बातें सुनकर उसका लीडर कहता है कि जब तक हम डिमोन क्लैन का treasure heavenly demon Chinese loot ढूंढ लेंगे तब जितने भी इलाइट सोल्जर हो सभी को हम एक ही हिट में मार सकते हैं। फिर वो उसका लीडर कहता है कि अब बताओ वो demonic treasure heavenly demon Chinese loot कहाँ पे है। ये सुनकर उसका सबऑर्डिनेट कहता है कि रोआरिंग स्टॉर्म ओशियन। उस सबऑर्डिनेट की ये बातें सुनकर उसका लीडर कहता है कि ड्रैगन क्लैन उस रॉन्ग स्टॉर्म ओशियन के पास ही रहता है ना। और फिर वो कहता है कि अब लगता है पूरे फोर्स के साथ ड्रैगन क्लैन के ऊपर अटैक करना है। सीन शिफ्ट होता है चैनफेन की जगह का सीन दिखाता है जहाँ पे एल्डर या चैनफेन को कह रहा होता है कि मिस्टर चैन, ग्रीन हाउस के अंदर जो फर्स्ट बैच का वेजिटेबल था वो ऑलरेडी मैच्योर हो चुका है। ये सुनकर चैनफेन कहते हैं कि क्या ऑलरेडी मैच्योर हो चुका है। और तभी वहीं पे चैनफेन आ जाता है और अपना वेजिटेबल को देख रहा होता है और वहीं पे एल्डर या मनी मन में सोच रहा होता है कि जैसे मास्टर से उम्मीद था, मास्टर ने जो इमोर्टल सीड्स दिया था वो सभी नाइन्थ ग्रेड का स्पिरिचुअल हार्ट्स बन गया है और सभी प्राइसलेस है। और तभी चेनफेन एल्डर या को कहता है कि एल्डर या इसका क्वालिटी इतना अच्छा नहीं है, है ना। और ये सुनकर एल्डर या कहता है कि हाँ? फिर एल्डर या कहता है कि ये कौन सा अच्छा नहीं है मिस्टर चैन, प्लीज़ मुझे बता सकते हैं तो मैं ये बाद में इंप्रूव कर सकता हूँ। ये सुन के चैनफेन कहता है कि अच्छा ठीक है, आप मेरे साथ आइए, मैं मेरे प्राइवेट प्लॉट को दिखाता हूँ, फिर मैं आपको डिटेल्स में बताऊंगा। सीन शिफ्ट होता है, दिखाता है कि चैनफेन उस सभी को अपने प्राइवेट प्लॉट पे लेके आ गया होता है और तभी एल्डर या के साथ साथ जो लोग भी आए थे वो गार्डन के अंदर आने लगता है। तभी वो सभी बहुत ज़्यादा शौक हो जाता है और बहुत ही ज़्यादा प्रेशर महसूस होने लगता है और सभी चिल्लाते हुए कहता है कि रॉयल हर्ब, हर एक तो रॉयल हर्ब्स है। फिर सीन शिफ्ट होता है चेनफेन को दिखाता है जो उस सभी को कह रहा होता है कि कैसे खेती करना होता है प्रॉपरली और उसका मोड टोटली एक गॉड ऑफ एग्रीकल्चर के मोड पे होता है और उस सभी को डिटेल्स पे बता रहा होता है कि ऐसे पानी दो, ऐसे माटी पोल करो, प्लो करो, फिर उसके अंदर अपना सीड्स डालो, फिर अपना जो है हर्ब्स निकल आएगा, ऐसे करके डिटेल्स में बता रहा होता है। और वो सभी सुन रहा होता है और वो कह रहा होता है कि हाँ अच्छा समझा, ऐसे ऐसे, वो अच्छा ऐसे, अमेजिंग मिस्टर चैन आप अमेजिंग हो। तभी चेनफेन उठता है और वो एल्डर या को कहते हैं कि हाँ एल्डर या टेक्सटाइल मिल कंप्लीट हो चुका है। एल्डर या कहते हैं कि हाँ, और उसके साथ साथ बहुत सारे वुमेन भी आए हैं काम करने के लिए। एल्डर या की ये बातें सुन के चेनफेन चौंकते हुए कहते हैं कि होली सेट, क्या मैं वुमेन नेशन पे भी घुस चुका हूँ। सीन शिफ्ट होता हमें दिखाया था कि चेनफेन टेक्सटाइल मिल के अंदर आ गया होता है और वहीं पे वीविंग मेड इन प्लेस का जितने सारे वुमेन थे वो सभी चेनफेन के अंदर काम करने के लिए यहाँ पे आ गया होता है। उस सभी को यहाँ पे देख के चेनफेन एल्डर या के कान पे आके कहता है कि एल्डर या ये लोग कौन है? चेनफेन की ये बातें सुन के एल्डर या कहता है कि वो सभी वेविंग मेडन है और आपके लिए यहाँ पे लाया हूँ। और ये सुन के चेनफेन कहता है कि क्या वेविंग मेडन? ये सुन के एल्डर किंग कहता है कि हाँ एकदम सही कहा। और मिस्टर चेन आप देख सकते हो यहाँ तक कि वो सभी लूम्स भी लेके आए हैं। गाइस मैं आप सभी को लूम्स बता दूँ क्या होता है। वो सभी लूम्स का मतलब होता है गाइस चरखा जो होता है, मतलब गांधी जी के पास जो चरखा था ना, वही चरखा जो जिससे धागे तैयार होता है। और फिर एल्डर क्वीन कहता है कि मिस्टर चेन आप चिंता मत कीजिए, वो सभी आपको बिल्कुल भी निराश नहीं करेगा। ये सब बातें सुन के चेनफेन कहता है कि आज ही टेक्सटाइल मिल का कंस्ट्रक्शन खत्म हुआ है और अब आज ही सारे वेविंग मेडन्स लेके आ गए हैं मेरे लिए, अब बहुत ही अच्छे हैं एल्डर क्वीन। ये सुन के एल्डर क्वीन कहते हैं कि हाँ <laughs> ये कुछ भी नहीं था मिस्टर चेन। फिर वहाँ से चेनफेन जाते हुए कहता है कि आप सभी के साथ एल्डर क्वीन है, वही आप सभी को सब कुछ समझा देगा और मैं खुशी खुशी रिलैक्स कर सकता हूँ और मैं अभी सभी के लिए ब्रेकफास्ट बनाने जा रहा हूँ। चेनफेन वहाँ से जाने के बाद वेविंग मेडन प्लेस का यंग मिस्ट्रेस कहता है कि मास्टर वो सभी रॉयल हर्ब्स था। ये सुन के उसका मास्टर कहता है कि एकदम सही कहा, यहाँ तक कि हमारे प्लेस पे भी सिर्फ सेवेंथ ग्रेड के स्पिरिचुअल हर्ब्स तैयार होता है, पर वो तो आसानी से रॉयल हर्ब्स तैयार कर सकता है। एल्डर या उसका नया कुदाल एल्डर क्वीन को दिखाता है। ये देखिए एल्डर क्वीन कहता है कि क्या एम्पायर वेपन, एल्डर या ये कुदाल एम्पायर वेपन है। ये सुन के एल्डर या कहता है कि हाँ एकदम सही कहा, और ये वेपन मास्टर ने पर्सनली मेरे लिए बनाया। ये सुन के एल्डर क्वीन कहता है कि तो इसका मतलब मास्टर क्या मार्शल एम्पायर रिलम पे है? एल्डर क्या कहते हैं कि मास्टर ने एम्पायर वेपन बनाया है, तो तुम क्या ये सोचते हो कि मास्टर मार्शल एम्पायर रिलम पे है? मैंने खुद के आंखों से देखा मास्टर ने एक ऑर्डिनरी स्टील के टुकड़ों को एक एम्पायर वेपन में तैयार कर दिया। और तभी एल्डर या अचानक से कहता है कि वेविंग मेड इन प्लेस के अंदर वोमेन फैदे जुगाड़ करने के लिए किंगू ने बहुत ज़्यादा मेहनत किया था और फिर भी अभी भी वो मास्टर से मिलने के लिए हिम्मत नहीं कर पा रहा है। ये बातें सुन के एल्डर यह कहते कि हाँ मैं किंगू के लिए अपना बेस्ट दे रहा हूँ, मैं सिर्फ उम्मीद ही कर सकता हूँ कि वो अपने खुद के दम पे खड़ा हो सके और एक बहुत ही बड़ा अचीवमेंट हासिल कर सकते और मास्टर उसको याद कर सके। सीन शिफ्ट होता है, हमें दिखाया था कि दो इंसानों को जो पैदल चल के जा रहा होता है और फिर हमें दिखाया था कि वो दोनों कोई और नहीं किंगू और क्यूनियन होता है। और वहीं पे क्यूनियन कह रहा होता है कि इस नोट का असली मतलब क्या है। और इधर किंगू मनी मन में सोच रहा होता है मिस्टर चेन। और तभी अचानक से उन दोनों का नजर येन जाओफेंग की तरफ जाता है और ये देख के क्यूनियन कहता है कि वो कौन है जो इस गहरी रात में अपने तलवार को निहार रहा है। और इधर किंगू कहता है कि हाँ अरे वो यहाँ पे क्या कर रहा है, इसका नाम यन जाओफेंग है, मैंने तुम्हें पहले बताया था ना, यही है जो मेरे फादर को फेंगू किंगडम के अंदर मदद किया। और इधर हमें यन जाओफेंग को दिखाया था जो एकदम अपनी दुनिया में खोया रहता है और अपनी तलवार को तीखा कर रहा होता है। और ये देखिए क्यूनियन कहता है कि उसका स्पिरिचुअल सेंस बहुत ज़्यादा बुरा है, वो यहाँ तक सेंस ही नहीं कर पाया है कि हम यहाँ पे हैं। क्यूनियन की ये बातें सुन के किंगू कहता है कि तुम गलत हो, क्या तुम नहीं देख सकते कि वो ऑलरेडी मेडिटेशन स्टेट पे है और वो सभी फाइव सेंसेस को ब्लॉक करके रखा है और उसका स्वॉर्ड सर्फिंग को देख के लग रहा है कि मिस्टर चेन ने ही उसको बताया ये ट्रेनिंग करने के लिए।
और
तभी अचानक से किंगू और क्यूनियन के हाथ से वो रुमाल छूट जाता है और ग्लो करने लगता है और ये पावर सेंस करते येन जाओफेंग अपने मेडिटेशन से लौट आता है। और तभी दिखाया जाता है कि उस रुमाल के मास से होलोग्राम की तरह चेनफेन प्रेजेंट में क्या कर रहा है, वो गाना गा रहा है, वो दिखा रहा होता है। ये देखे किंगू शर्माते हुए कहते हैं कि मिस्टर चैन। सीन शिफ्ट होता हमें दिखाया था कि नेमलेस पिक के अंदर चेनफेन को जो सच में अपना गाना गा रहा होता है और वो मनी मन में सोच रहा होता है कि पिछले कुछ दिनों से एल्डर या हमें, मुझे और किंग को एक साथ लाने के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहा है, पर उसको पता ही नहीं है किंगू मुझे इनडायरेक्टली रिजेक्ट कर दिया। और चेनफेन ये सोचते सोचते उसको बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है और उसको म्यूज़िक करने के लिए जो धागे होता है उस धागों को पकड़ता है और उसको तोड़ देता है। और ये धागे टूटते ही इधर ई किंगू और क्यूनियन के जो रूमाल आसमान में उड़ रहा था वो नीचे उतर आता है और ये देख के क्यूनियन कहता है कि क्या क्या हार्ट ब्रोकन सॉन्ग। वो कह रहा है कि मैं इस दुनिया में किसी को कहाँ ढूंढूंगा जो मेरे दिल को समझ सके। धागे को टूटते वो रुमाल नीचे उतर आता है और तभी अचानक से क्यूनियन के मुंह से खून आने लगता है। और ये देखे किंगू कहता है कि क्यूनियन ये तुम्हें क्या हो गया। क्यूनियन कहता है कि मैं समझ गया, मेरा नाम क्यूनियन है और मास्टर ने अभी जो म्यूजिक किया उससे साफ साफ पता चलता है कि मास्टर क्यून ढूंढ रहा है। और गाइस मैं आप सभी को बता दूं क्यून मतलब यहाँ पे एक ट्रेजर होता है, ठीक है, वही ट्रेजर के बारे में बात कर रहा है। और तभी वहीं पे येन जाओफेन अपना दरवाज़ा खोलता है और उन दोनों को सामने देख के कहता है कि तुम सब, और ये देखे ईकिंग कहते हैं कि हेलो मिस्टर येन, मेरा नाम ईकिंग है और ये क्यूनियन है और वो अभी बहुत ज़्यादा घायल हो चुका है, क्या रेस्ट करने के लिए एक रूम मिल सकता है। ये बातें सुन के येन जाओफेन कहता है कि हाँ ज़रूर, और आप एल्डर या का डॉटर है और मैंने सुना है कि मास्टर ने आप सभी को कहा है कि क्यून ढूंढने के लिए। ये सुन के किंगू कहता है कि हाँ एकदम सही। फिर किंगू थोड़ा उदास होते हुए कहता है कि हमें ये नहीं पता कि मास्टर किस तरह का क्यून ढूंढ रहा है। जाफेन कहता है कि एक इंसान के पास जो स्किल और किस्मत से भरा हुआ है और जो हेवन और अर्थ को भी बदल सकता है, और लेजेंड के हिसाब से जो हेवनली डीमन क्यून जो ट्रेजर है वही मास्टर ढूंढ रहा है। ये सुन के वो दोनों कहते हैं कि क्या हेवनली डीमन क्यून ये कहाँ पे है। ये सुन के येन जाफेंग कहता है कि heavenly demon queen demon clan का एक प्रीशियस ट्रेजर है और पुराने युद्ध के समय ये खो गया था, पर यह रिसेंटली रोरिंग स्टॉर्म ओशियन के अंदर दिखा गया है। ये बातें सुन के ई किंगू कहता है कि मिस्टर चैन को thank you कहना चाहिए, मिस्टर चैन के गाइडेंस की वजह से ही मैं आपसे मिल पाया और हेवनली डीमन क्यून के बारे में जान पाया। फिर किंगू वहाँ से जाते हुए कहता है कि क्यूनियन चलो यहाँ से चलते हैं और वहीं पे मैं तुम्हें हेल्प कर दूंगा। और ये सुन के क्यूनियन कहता है कि अच्छा ठीक। सीन शिफ्ट होता है, हमें समंदर के नीचे एक चमकता हुआ चीज़ को दिखाता है और उसके साइड पे बहुत सारा लोग खड़ा हुआ रहता है। उनमें से कोई कह रहा होता है कि हमें जो इन्फॉर्मेशन मिला था वो एकदम सच है, और उनमें से दूसरा वाला कह रहा होता है कि अरे यही तो हेवनली डीमन क्यून है। और फिर हमें दिखाया था कि वो लोग कोई और नहीं जूजियन प्लेस के वही लोग होते हैं। उनमें से कोई कह रहा होता है कि योर मेजेस्ट्री ये ट्रेजर के मदद से हमारे डीमन क्लैन को और भी ज़्यादा पावरफुल बनाएंगे, और वो ले जाने लगता है। और ये देख के उसका लीडर कहता है कि अरे धीरे चलो। और तभी हमें दिखाया था कि जितने सारे लोग उस ट्रेजर के सामने गए थे वो सभी मारा जाता है और उसका शरीर गायब होने लगता है। ये सब सिचुएशन देख के जिंजू प्लेस का लीडर खुद आगे आता है और वो कहता है कि इस समय मैं खुद जाऊंगा, तुम सभी मेरे पीछे रहो और मेरी मदद करो, और तभी मैं ये हेवनली डीमन क्यून ट्रेजर ले सकता हूँ। सीन शिफ्ट होता है चैंपियन के घर का अंदर का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पे चैंपियन एल्डर क्यून के पास आके कहता है कि एल्डर क्यून आप कैंटीन में जाके खा सकते हैं, आप यहाँ पे क्या मेरे लिए ब्रेकफास्ट बनाने के लिए आए हैं? और ये बातें सुन के एल्डर क्यून कहते कि ओ गुड मॉर्निंग मिस्टर चेन, मैंने सोचा था कि आप थोड़ा बिजी है तो इसलिए आपका मदद कर रहा हूँ। और फिर एल्डर क्यून कहता है कि मैंने सोचा था कि मैं आके यहाँ पे काम करूँगा तो आपके लिए ईजी हो जाएगा। और ये सुन के चेन पेन मनी मन में सोचता है कि ओ my God, Elder Yun कितना अच्छा इंसान है।
और तभी अचानक से चेनफेन का नज़र एल्डर की उनके किचन निप की तरफ जाता है जो थोड़ा बहुत स्क्रैच पड़ गया होता है।
फिर चेनफेन एल्डर क्यून को एक नया किचन निप देते हुए कहता है कि एल्डर क्यून आप इस किचन निप को यूज़ कीजिए, इससे आपको वेजिटेबल काटने में और भी ज़्यादा आसान हो जाएगा।
और इस
किचन निप को देख के तो एल्डर क्यून बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हो जाता है और वो कहता है कि thank you mister चेन।
और
अचानक से तभी वहीं पे थर्ड प्रिंसेस का फादर आ जाता है और वो कह रहा होता है कि एल्डर क्यून आपने जो डम्पलिंग लाने के लिए कहा था वो यहाँ पे है। और अचानक से उसका नज़र चेनफेन की तरफ जाता है और ये देख के कहती है ओ मिस्टर चेन आप उठ के। चेनफेन कहता है कि अंकल साहब आप एकदम सही टाइम पे आए हैं, आप मेरे साथ आइए, आपको कुछ बताना है। सीन शिफ्ट होता हमें दिखाई था कि वो दोनों बाहर आ गया होता है, जहाँ पे चेन फेन थर्ड प्रिंसेस के फादर को कह रहा होता है कि अंकल साहब क्या आपको पता है हॉर्स मार्केट के बारे में? ये सुन के थर्ड प्रिंसेस के फादर कहता है कि हॉर्स मार्केट, ओ अच्छा समझा। फिर चेन फेन कहता है कि ये अच्छी बात है, और वैसे आप कुछ घोड़ा जुगाड़ कर सकते हैं, वैसे कोई 700 से 800 घोड़ा। चेनफेन की ये बातें सुन के तो थर्ड प्रिंसेस का फादर बहुत ही ज़्यादा शौक हो जाता है और वो कहते हैं कि क्या क्या 700 से 800 घोड़ा, इतने सारे घोड़ा के लिए सिक्स नहीं फाइव मिलियन कोपर चाहिए। और ये बातें सुन के चेनफेन कहते हैं कि फाइव मिलियन। फिर चेनफेन एक रूम के अंदर आता है और फिर वो कहता है कि अच्छा ठीक है, ऐसी बात है तो ठीक ही है। और फिर वो एक रस्सी दिखाते हुए कहता है कि इस रस्सी को ले लेना, उस घोड़े को बांधने के लिए काम आएगा। फिर थर्ड प्रिंसेस के फादर रस्सी की तरफ देखता है और वो कहता है कि क्या रस्सी? और जब भी थर्ड प्रिंसेस का फादर उस रस्सी को छूता है अचानक से कोई ऑरा रिलीज होने लगता है और ये देख के कहता है कि ये क्या। और जब वो ऊपर देखता है तब दिखा था कि एक गोल्डन कलर का ड्रैगन रॉर करते हुए उसके तरफ देख रहा होता है और वो उस रस्सी को अपने हाथ पे लेते हुए मनी मन में कह रहा होता है कि ये सिर्फ एक रस्सी नहीं, ये एक ड्रैगन वाइन है और ये रस्सी जब तक मेरे हाथ पे रहेगा मैं ड्रैगन क्लैन को आसानी से जीत लूंगा। सीन शिफ्ट होता हमें ड्रैगन क्लैन को दिखाया जाता है जहाँ पे सेकंड प्रिंस उसके ड्रैगन क्लैन के अंदर आ गया होता है और वो कह रहा होता है कि पेट्रियज फादर सेकंड अंकल।
और सेकंड प्रिंस मनी मन में सोच रहा होता है कि heavenly profound dragon star protection क्यों यूज कर रहा है, क्या कुछ हुआ है?
सेकंड प्रिंस कहता है कि ग्रेट, सबको देख के लग रहा है कि सभी ठीक ही है। फिर सेकंड प्रिंस नीचे उतर आता है और उसके पेट्रियज के सामने आके उसको ग्रीट करता है और ये देखिए पेट्रियज कहता है कि हाँ उठो, जब तक तुम ठीक हो सब कुछ ठीक है। सेकंड प्रिंस पेट्रियज के सामने आके कहता है कि पेट्रियज आप जितनी जल्दी हो सके सोल मार्शल रिलम के जितने सारे एक्सपर्ट हैं आप मेरे साथ जाने के लिए कहे, क्योंकि ड्रैगन क्लैन के लिए मैं एक बहुत बड़ा अपॉर्चुनिटी लेके आया हूँ। और ये सुन के पेट्रियज कहता है कि हम्म क्या अपॉर्चुनिटी? ये सुन के सेकंड प्रिंस कहता है कि एक एक्सपर्ट है जो अर्थ से आया हुआ है, मैं उसके लिए काम करना चाहता हूँ और वो रिसेंटली एक हॉर्स ट्रैक बना रहा है।
आप जितनी जल्दी हो सके सभी को बुलाइए, नहीं तो हम वो अपॉर्चुनिटी मिस कर देंगे। और इधर हमें उस पेट्रियाज को दिखाया था जिसका हालत बहुत ही खराब हो गया था, बहुत ही ज़्यादा गुस्सा हो गया होता है। और फिर वो सेकंड प्रिंसेस को एक चांटा मारते हुए कहते हैं कि साइलेंस। फिर वो पेट्रियाज चिल्लाते हुए कहता है कि तुम एक डिग्निफाइड ड्रैगन ब्लड लाइन हो और तुम कैसे एक मॉर्टल के लिए कम कर सकते हो। सेकंड प्रिंसेस अपने कांपती आवाज में कहता है कि मैं जो कह रहा हूँ पेट्रियाज ये सच है, नहीं तो हम ये बहुत बड़े अपॉर्चुनिटी मिस कर देंगे। और ये सुन के पेट्रियाज कहता है कि चुप हो जाओ, और उसके सबऑर्डिनेट को कहता है कि इसको बंदी बना के रखो। फिर हमें दिखाया था कि पेट्रियाज का सबऑर्डिनेट सेकंड प्रिंसेस को बंदी बना के ले जा रहा होता है और ये देख के सेकंड प्रिंस पीछे मुड़ता है और पेट्रियाज मैं जो कह रहा हूँ वो सच है, अब उस दिन पहले कोई स्वॉर्ड इंटेंट सेंस किया था, वही स्वॉर्ड इंटेंट एक्सपर्ट का है। ये सुन के पेट्रियाज कहता है कि जो स्वॉर्ड एनर्जी था वो रियल था, पर एक मास्टर के लिए स्वॉर्ड एनर्जी प्रोड्यूस करना इम्पॉसिबल है। सेकंड प्रिंस वहां से जाने के बाद पेट्रियाज उसके सबऑर्डिनेट को कहता है कि रिसेंटली रॉरिंग स्ट्रॉन्ग एशियन के अंदर ये डिमन क्लैन आया है और मुझे डर है कि कुछ दिनों से हेवन और अर्थ के अंदर कुछ चेंजेस हुआ है। और गाइस यहीं पे आज का एपिसोड खत्म हो जाता है। वीडियो कैसा लगा मुझे comment करके ज़रूर बताना। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो क्या करें, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। और आपको comment करके बता सकते हो वीडियो कैसा लगा। और आपको कोई भी पर्सनल ओपिनियन वगैरह देना हो, कोई भी मतलब इन्फॉर्मेशन वगैरह देना हो, कोई भी कंटेंट वगैरह सजेशन सजेस्ट करना हो तो वीडियो डिस्क्रिप्शन आपको इंस्टाग्राम का लिंक मिल जाएगा, जाके फॉलो मैसेज जो भी करना है करो। और आज के लिए बस इतना ही, मिलता है नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए बाय बाय।